दोस्तों, बैंगन की बहुत तरीके की रेसिपीज़ खाई होंगी, देखी होंगी, डिशेस खाई होंगी आपने। आज मैं एक बहुत ही अलग तरीका शेयर कर रही हूँ। इसे आप baigan ki sabji कह सकते हो, बैंगन का चोखा कह सकते हो। आप क्या कहना चाहोगे ज़रूर बताना कमेंट में। अब यहाँ हमने बैंगन लिए हैं, बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट ऑर्गेनिक बैंगन हैं, घर के ही यानी गार्डन के, बाज़ार के नहीं हैं। अब इन्हें मैंने धो लिया है और इस तरीके से बीच में से काट लेना है। तो बैंगन छोटा हो बड़ा हो कैसा हो चलेगा। अब हमने तवे पर, लोहे के तवे पर स्पेशली लिया हुआ है सरसों का तेल। तेल हमने यहाँ पे लिया है जो है एक चौथाई कप के जितना हमने लगभग यहाँ पे तेल लिया हुआ है, यानी कि तीन चार टेबल स्पून हमने तेल यहाँ आराम से लिया है भर के। इसी में नीचे की साइड इस तरीके से पहले हम बैंगन डाल देंगे। तो क्योंकि बैंगन मेरे पास ज़्यादा थे और ये जो डंठल है ना, इस डंठल की वजह से बैंगन एडजस्ट नहीं हो पा रहे थे, इसलिए मैं बैंगन के डंठल को बाद में निकाल दूँगी, क्योंकि ये चीज़ मुझे बाद में जब मैंने तवे पे बैंगन डाले ना तब रियलाइज हुई कि मुझे डंठल हटा देने चाहिए थे। तो आप भी डंठल हटा देना और इस तरीके से जो है इनको भून लेना है। गैस की फ्लेम को आपने यहाँ मीडियम टू हाई रखना है, इन पे बराबर नज़र बनाए रखना है, क्योंकि ये बैंगन इतने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, ये बहुत जल्दी बन के तैयार होते हैं। ढक्कन से ढक दिया है मैंने ताकि ये जल्दी से अंदर तक पक जाएं। फ्लेम को मैंने लो मीडियम कर दिया है। और यहाँ पर एक फटाफट से एक बढ़िया सा सलाद बना के दिखाती हूँ मैं आपको, जो मैं इसके साथ ही सर्व करूँगी। तो हमने एक प्याज ली है और प्याज को एकदम पतला पतला कुछ इस तरीके से मैं स्लाइस कर रही हूँ हाफ सर्कल में। और ये सलाद जो है ना बहुत ही अच्छा लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना एक बार। तो प्याज को काट लीजिए और प्याज की जो लेयर्स हैं उनको खोल दीजिए। तो वैसे आप अगर प्याज को एक बार पानी में धोएंगे ना, जब हाथों से थोड़ा मसल के, तो वैसे इसकी लेयर अलग हो जाती हैं, लेकिन मैं यहाँ पे नहीं धो रही हूँ। तो अगर आप सलाद को रखने वाले हैं, कभी भी प्याज का सलाद या कोई भी सलाद बनाओ ना, तो उनको सब्जियों को काटने के बाद एक बार पानी में धो ज़रूर लो, फिर अच्छे से पानी निचोड़ के तब बनाओ। उससे सलाद जल्दी से स्मेल नहीं करता है, क्योंकि इनकी जो प्याज की स्मेल होती है ना वो निकल जाती है। अब मैं इसमें मूली ले रही हूँ। तो आप सभी जानते हो मूली हर मौसम में ही सलाद में कितनी बढ़िया लगती है, बढ़िया सा क्रंच आता है, एकदम पतली पतली बिल्कुल बढ़िया ऑर्गेनिक गार्डन से निकाली हुई मूली है। इसे मैंने यहाँ पे डाल दिया है काट करके। मेरे पास है चुकंदर, थोड़ा सा पड़ा हुआ है ना, तो चुकंदर ऐसे सलाद में रख दो ना तो कोई नहीं खाता है। आप चुकंदर को ग्रेट करके यूज़ करो, क्योंकि मैं कम बना रही हूँ यहाँ पे सलाद, दो ही लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने चुकंदर कम डाला है। अदरवाइज़ आप पूरा एक चुकंदर इसमें ग्रेट करके डाल दो। बीच से काट करके एक मैंने हरी मिर्च डाल दी है, बारीक कटी हुई हरी धनिया, बहुत ही थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें। और अब इसमें डाल रही हूँ गन्ने का सिरका, शुगर केन वाला जो होता है ना विनेगर, वो डालना है इसमें। आपने नींबू नहीं यूज़ करना है, या फिर गन्ने का सिरका नहीं है तो आप वाइट विनेगर यूज़ कर सकते हो, आधा चम्मच एक चम्मच, जिस हिसाब से क्वांटिटी है।
इन सारी चीज़ों को आपने मिक्स कर देना है। तो जब आप सिरका डालोगे ना तो चुकंदर की वजह से जब इसका चुकंदर का कलर इतनी जल्दी प्याज में जाएगा कि एकदम बढ़िया पिंक वाले जो अनियन होते हैं ना, एकदम इंस्टेंट तैयार हो जाएंगे। अच्छे से इसे मिला दीजिए और हमारा जो सलाद है ना, ये बढ़िया तरीके से बन के तैयार हो चुका है। एक बार ज़रूर ट्राई करना। यहाँ देखो टमाटर, वाह क्या बात है, बहुत ही कमाल। इसी तरीके के आपको बैगन चाहिए हमें। कितने बढ़िया बैगन हमारे हो गए हैं। और अब इनको हम एक डीप पैन में निकाल लेंगे इस तरीके से। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल में इन्हें भूना है, आप घी में भी भून सकते हो। सारे बैंगन निकाल लेंगे जितने बैंगन आपको चाहिए। अब इसी तवे पर टमाटर और हरी मिर्च लेंगे। टमाटर को भी इस तरीके से हमने काट लिया है और खूब सारा लहसुन छील करके ले लेंगे और मिर्च भी आपने अपने टेस्ट के हिसाब से लेनी है। थोड़ा सा तीन चार बूंदे तेल की हमने डाल दी है जिससे कि जो चीज़ें हैं वो जले नहीं। फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे जिससे जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाएं। और बस इन्हें इस तरीके से हम पलटते रहेंगे। तो देखो टमाटरों में कलर आ गया है इस तरीके से। तो अब सारी चीज़ें इसमें हम इस तरीके से निकालते जाएंगे। कोई गहरा आपने बर्तन लेना है इसके लिए। और अब इसमें डालेंगे खूब सारी प्याज बारीक कटी हुई। तो आप जो है इसे रोटी के साथ भी खा सकते हो, चावल के साथ भी ट्राई कर सकते हो, बाटी वगैरह के साथ में तो ये बहुत कमाल का लगेगा। और यहाँ हमने खूब सारा हरा धनिया डाला है और मुझे नींबू बहुत पसंद है पर्सनली सभी चीज़ों में, तो मैं नींबू थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ। मैंने एक बड़े साइज़ का पूरा नींबू इसमें यूज़ कर लिया है। और हरा धनिया भी बहुत सारा इसमें डालना है जिससे कि इसका जो स्वाद है ना बहुत कमाल का आने वाला है दोस्तों। और अब इसमें मैं मूली यूज़ कर रही हूँ। तो मूली का सलाद तो हमने बनाया ही है, लेकिन आप इस तरीके से इसमें भी मूली डालना। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना मेरी इस रेसिपी को, आप सच में उंगलियां चाटते रह जाओगे। तो यहाँ पर देखो, इसे आप किसी भी सीज़न में बना सकते हो, बरसात में, सर्दी में, गर्मी में, हर मौसम में ये बहुत हिट है। बारीक बारीक मूली को काट दिया हमने। और अब यहाँ पर हम आ, नमक I think हमने अभी नहीं डाला है, तो इसमें हम नमक डाल लेंगे। और नमक तेज़ मत करना, हल्का ही रखना नमक को इसमें। और थोड़ा सा कच्चा सरसों का तेल, आप सब जानते हो baigan bharta जो है बिना कच्चे तेल के अधूरा है। हालांकि हमने इसे तेल में भूना है सभी चीज़ों को, लेकिन कच्चे तेल के बिना बहुत अधूरा। अब इस तरीके से मैं ग्लास से मैश कर रही हूँ। अगर आपके पास मैशर है जिससे ये अच्छे से मैश हो जाए तो आप उससे मैश कर दो। नॉर्मल हम बैंगन को छील करके यूज़ करते हैं, पर यहाँ हम बैंगन को नहीं छील रहे हैं क्योंकि हमने बैंगन को तेल में फ्राई किया है, जिसकी वजह से इसकी जो स्किन है ना, जो छिलका है, बहुत क्रिस्प हो गया है और वो खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे अच्छे से हमने मैश कर लेना है। टमाटरों को, जो भी हमने लहसुन, जो चीज़ें हमारी बड़ी बड़ी थी, सबको बढ़िया से मैश करेंगे। एकदम शाइनिंग आप देखो पहले इसकी, बहुत ही बढ़िया लगता है ये। एक बार ज़रूर ट्राई करो और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करो और लाइक करो।